जैसे लाण के नीचे धरता है फिर कितना भी बड़ा हो जाए आण जिसके सर पे मुसीबत रहती है और हमेशा फटी ही रहती है गाण आज ऐसे वेक्थ की बात करने वाले जिससे हम कहते है बेस फ्राण ये प्राणी कितना भी मादर चोत क्यों नहों लेकिन बड़ा प्यारा ह है हमारे माबाप के सामने क्योंकि उनके सामने जनाब के तेवर ही बदल जाते है इत्दम भोली सी सूरत आखों में मस्ती दूर खड़ा शर्माए पर मेरी नजर से तुम देखो तो भोसड़ी वाला नजर आए ये एक ऐसा प्राणी है जो दोस्ती में जान तो देदेगा ल लड़कियों के सामने मिलीमीटर और हमारे सामने जहण वराबर बोलेंगे एक्साइटमेंट में गयांट फ्राण देगे बोलने वाला लड़कियों के सामने लिट बहुतने नहीं नहीं मरता वह अलग बात था अपनी ठीच्योरी से रोज हमें चोते हैं लेकिन ऐसा कुछ करते हो जो बार वार अपने एक्स के पास जाने वाली बात करते हो तुम हमारे मैटर में कंटाब लगाते हो अच्छे लगते हो दिमाग लगाते हो नहीं और लोग पूछते हमारी दोस्ती इतनी गहरी क्यों है तो भाइया फोटो में साथ खड़े होने के लिए तुम ही आते ह अमाना लड़की जैसे इश्क नहीं लड़ा सकते पर साथ में मूत की धा लड़ा देंगे कोई चुआ तुमको तो उस भोसड़ी वाले की गाण फार देंगे और बाप हम तुमारे जो लड़की बोलोगे वो बटवा देंगे ना मिला शादी के लिए पंडित तो हम ही हवन कुंट में आग लगा देंगे और अनकंडिशनल लव होता है बेस्ट फ्रेंड का छोटी छोटी बात पर ना लिया करो इतना लोट जब तक है जान साथ देंगे और हर मुसीबत को कहेंगे भग मादर चोद